Hello friends, useful education by Rina Gupta channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे edituria practice set nine BPSC का। पहला क्वेश्चन है, माड़िया प्रथा पर प्रतिबंध के कारण किन जनजाति ने विद्रोह किया? खोंड जनजाति ने विद्रोह किया था। खोंड जनजाति, ओडिशा के खोंड जनजाति में माड़िया प्रथा, माड़िया प्रथा मतलब होता है नरबलि, नरबलि प्रथा प्रचलित थी। इस पर इस पर प्रतिबंध जो है लॉर्ड हार्डिंग अपने कार्यकाल 1844 से 1848 में लगाया था। खोंड विद्रोह का नेतृत्व चक्र बिसोई कर रहा था उस समय। दूसरा नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किसे आधुनिक भारत का प्रथम राष्ट्रवादी कवि माना जाता है? माना जाता है हेन, Henry Vivian Derozio, Henry Vivian Derozio, D answer. दूसरा नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना का स्वागत नहीं किया था? स्वागत नहीं किया था sir Syed Ahmad Khan, sir Syed Ahmad Khan, B answer. चार नंबर क्वेश्चन है, बंगाल में इजारा व्यवस्था किसने प्रारंभ किया? इजारा व्यवस्था जो है वह किया था Murshid Quli Khan, Murshid Quli Khan, A answer. पाँच नंबर क्वेश्चन है, प्लासी के युद्ध के बाद बंगाल में किसे नवाब के दरबार में अंग्रेज रेजिडेंट नियुक्त किया गया था? नवाब के दरबार में अंग्रेज रेजिडेंट नियुक्त किया गया था Luke Scropton, B answer, Luke Scropton. छः नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित निम्न में से किस गवर्नर जनरल या गवर्नर ने पंचवर्षीय बंदोबस्त चलाया? चलाया था Warren Hastings, Warren Hastings, A answer. अगला क्वेश्चन है सात नंबर, औरंगजेब की मृत्यु के समय मुगल साम्राज्य में कुल कितने प्रांत थे? इसमें टोटल 21 प्रांत थे, 21, जिसमें कि काबुल, जिसको कभी अफगानिस्तान कहते हैं, वहाँ काबुल से एक था, दक्षिण भारत में छः और उत्तर भारत में चौदह, टोटल मिलाकर के इक्कीस थे। सी आंसर।
सत्रह नंबर क्वेश्चन, सॉरी आठ नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किस राजपूत शासक ने दो अश्वमेध यज्ञ करवाया? अश्वमेध यज्ञ करवाया था राजा जय सिंह ने, राजा जय सिंह, ए आंसर। नौ नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित किसने फारसी भाषा में जफरनामा लिखा था? जफरनामा लिखा था Guru Gobind Singh, B answer Guru Gobind Singh. दस नंबर क्वेश्चन है, अंग्रेजों द्वारा पेशवा प्रथा किस पेशवा के काल में समाप्त कर दी गई थी? पेशवा प्रथा किस पेशवा के कार्य काल में समाप्त कर दी गई थी? यह बाजीराव द्वितीय, बाजीराव द्वितीय, ए आंसर। अगला क्वेश्चन है ग्यारह नंबर, कमिटियों कम्युनिटी कम्युनिटी प्रथा किस क्षेत्र में प्रचलित थी? कम्युनिटी प्रथा बिहार और उड़ीसा में था, सी आंसर। कम्युनिटी प्रथा जो होता है वह होता है मालिकों के द्वारा जो ब्याज दिया जाता था और जीवन भर उससे उसकी सेवा करवाते रहता था उससे, उसी को कहते हैं कम्युनिटी प्रथा, सी आंसर। बारह नंबर क्वेश्चन है, a history of the sepoy war in India पुस्तक के लेखक कौन है? इसके लेखक हैं J W Kaye, C answer. तेरह नंबर क्वेश्चन है, दक्षिण भारत सॉरी दक्षिण पूर्वी समुद्र तट पर अंग्रेजों ने अपनी पहली कोठी कब स्थापित की थी? अंग्रेजों ने सोलह सौ ग्यारह में, सोलह सौ ग्यारह में पहली कोठी की स्थापना हुआ था। मछलीपट्टनम गोलकुंडा का प्रमुख बंदरगाह था। और 1608 में अंग्रेज़ों द्वारा भारत के सूरत में प्रथम फैक्ट्री कोठी, फैक्ट्री मतलब कोठी खोली गई थी। चौदह नंबर क्वेश्चन है, चीनी उद्योग, चीनी उद्योग भारत में सबसे पहले लगाया गया था। यह लगाया गया था सबसे पहले बिहार में, जो कि ऑप्शन में नहीं है, इसलिए इसका आंसर ई हो जाएगा। बिहार के बेतिया में लगाया गया था 1840 में, 1840 ईस्वी में, बेतिया, बिहार के बेतिया। चौदह पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, किस अधिनियम द्वारा गवर्नर जनरल को मुख्य सेनापति तथा गवर्नर जनरल दोनों की शक्तियां प्रदान की गई? यह प्रदान किया गया था अठारह सत्रह सौ छियासी का अधिनियम, डी आंसर, सत्रह सौ छियासी का अधिनियम। सोलह नंबर क्वेश्चन है, राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? यह अकबर के, अकबर द्वितीय के द्वारा दिया गया था, अकबर द्वितीय इसका आंसर होगा।
सत्रह नंबर क्वेश्चन है, मिलान करना है। डिप्रेस्ड क्लास मिशन सोसाइटी, इसका हो जाएगा V R Shinde, V R Shinde. और all India depressed class association, इसका हो जाएगा महात्मा गांधी, महात्मा गांधी। सी है the class of the the all India depressed class federation, इसका हो जाएगा भीमराव अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर। डी नंबर है सत्य शोधक समाज, ज्योतिबा फूले। इस प्रकार इसका आंसर हो जाएगा दो चार एक तीन, दो चार एक तीन, डी नंबर आंसर। अगला क्वेश्चन है अठारह नंबर, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904 के अध्यक्ष निम्न में से कौन थे? Sir Thomas Raleigh, B answer, sir Thomas Raleigh. उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, लखनऊ पैक्ट 1916 ईस्वी के संदर्भ में निम्न में से कौन सी घटना संबंधित नहीं है? इसमें जो है यह पहला अवसर था जब मुस्लिम लीग और कांग्रेस का अधिवेशन एक साथ हुआ था। ये इसका सही होगा आंसर। अगला क्वेश्चन है बीस नंबर, ना टैक्स ना लगान ना टैक्स अभियान सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान कांग्रेस ने कहाँ चलाया था? यह चलाया था संयुक्त प्रांत में। डी आंसर, संयुक्त प्रांत। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, मंगल पांडे ने चर्बी वाले कारतूस के प्रयोग के विरोध में किसे अपनी गोली का शिकार बनाया था? यह बनाया था लेफ्टिनेंट बाग को भी और सार्जेंट होर्सन को भी। दोनों दो हो जाता है एक से अधिक, इसलिए इसका आंसर ई हो जाएगा। बाईस नंबर क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की औपचारिक शुरुआत कब हुई थी? यह हुआ था दस मई अठारह सौ सत्तावन, ए आंसर। तेईस नंबर क्वेश्चन है, सर्वप्रथम मानव ने किस खाद्य अनाज को प्रयोग में लाया था? जौ को लाया था, जौ को, जो कि आठ हज़ार ईसा पूर्व में लाया गया था। उसके बाद गेहूं को मानव ने खाद्य खाद्यान्न के रूप में प्रयोग किया, बाद में गेहूं आता है, पहले जौ लाया था। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, ऋग्वेद की जो एकमात्र शाखा वर्तमान में उपलब्ध है वह है वह है सायक, साकल साकल। इसमें टोटल पांच थे, ऋग्वेद की पांच शाखाएं थी। साकल, वास्कल, अश्वलायन, संखायन, मंडुकायन। जिसमें कि ऋग्वेद की वर्तमान जो एकमात्र उपलब्ध शाखा है वह है साकल। डी आंसर। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस दर्शक दर्शन के प्रवर्तक के रूप में कपिल मुनि को जाना जाता है? सांख्य के रूप में। सी आंसर। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, गुप्त काल में एक व्यवस्थित शासन प्रणाली थी जिसमें शासन की सबसे छोटी इकाई ग्राम कहा जाता था, ग्राम कहलाता था। गुप्त काल में शासन की सबसे छोटी इकाई ग्राम थी। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किसकी रचना हर्ष ने नहीं की थी? हर्ष ने हर्षचरित की रचना नहीं की थी। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, त्रिपक्षीय संघर्ष में अंतिम रूप से किस शासक वर्ग को सफलता मिली? यह मिला था गुर्जर प्रतिहारों को। सी आंसर, गुर्जर प्रतिहारों को। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम तुर्की मुसलमान कौन था? वह था सुबुक्तगीन। बी आंसर, सुबुक्तगीन। तीस नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से वह कौन था जिसने तराइन के द्वितीय युद्ध में भाग लिया तथा आगे चलकर दिल्ली सल्तनत का सुल्तान बना? वह था कुतुबुद्दीन ऐबक। ए आंसर, कुतुबुद्दीन ऐबक। ग्यारह सौ बिरानवे ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक ने तराइन के द्वितीय युद्ध में भाग लिया था और तराइन के द्वितीय युद्ध के बाद मोहम्मद गौरी ने ऐबक की ऐबक को भारतीय प्रदेशों का सूबेदार सूबेदार नियुक्त किया। इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, चचनामा अली अहमद द्वारा अरबी भाषा में लिखित एक प्रमुख ग्रंथ है जिसमें मुख्य रूप से वर्णन किया गया है। वर्णन किया गया है अरबों अरबों द्वारा सिंध विजय का वर्णन। डी आंसर, अरबों द्वारा सिंध विजय का वर्णन। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से उत्तर भारत लाने का श्रेय किसे जाता है? यह जाता है रामानंद को। रामानंद। भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से उत्तर भारत लाने का श्रेय रामानंद को जाता है। रामानंद जो है राघवानंद के शिष्य थे, राघवानंद के शिष्य थे।
नंबर क्वेश्चन है, किस मध्यकालीन शासक ने रुपया का प्रचलन करवाया था? यह करवाया था शेरशाह ने। शेरशाह शेरशाह की मुद्रा व्यवस्था अत्यंत विकसित थी। उसने पुराने प्रचलित सिक्कों के स्थानों पर शुद्ध चांदी का सिक्का चलवाया था, जिसको कि रुपया और 180 ग्रेन कहा जाता है। और तांबे का सिक्का क्या कहलाता था? 380 ग्रेन कहलाता था। इसलिए इसका आंसर हो गया शेरशाह। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, मुगल सम्राट द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को बिहार में दीवानी लगा दीवानी यानी कि लगान वसूली का अधिकार कब मिला? यह मिला था सत्रह सौ पैंसठ एडी में, सत्रह सौ पैंसठ, ये आंसर। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, मजरुल हक ने दी मदरलैंड नामक अखबार का प्रकाशन किया था। यह किया था असहयोग आंदोलन के दौरान, असहयोग आंदोलन के दौरान। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, सर्वप्रथम राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में किया गया था? यह किया गया था हरिपुरा अधिवेशन, हरिपुरा अधिवेशन 1938। हरि हरिपुरा अधिवेशन में जवाहरलाल जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन किया गया था। इसे कांग्रेस योजना भी कहा जाता है, कांग्रेस योजना भी इसे कहा जाता है। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, कितने पंचवर्षीय योजनाओं में लक्ष्य से अधिक वृद्धि की वृद्धि की गई थी? यह किया गया था पाँच, पांचवी पंचवर्षीय योजना। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, मुद्रा स्फीति पर नियंत्रण के मौद्रिक उपाय निम्न में से कौन है? मौद्रिक उपाय जो है सीआरआर में वृद्धि करना और एसएलआर में वृद्धि। एक से अधिक आंसर हो रहा है इसलिए ई हो जाएगा, ई। उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, नई औद्योगिक नीति की घोषणा की गई, यह किया गया था 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को, बी आंसर। चालीस नंबर क्वेश्चन है, राजकोषीय उत्तरा उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम फर्म एक्ट के अनुसार 2023 तक केंद्र और राज्य सरकार को जीडीपी का कितना प्रतिशत ऋण रखने की बात की गई? यह किया गया है साठ प्रतिशत, केंद्र चालीस प्रतिशत, केंद्र चालीस प्रतिशत और राज्य बीस प्रतिशत।
राज्य बीस प्रतिशत, दोनों मिला के साठ प्रतिशत होता है, इसलिए इसका आंसर होगा साठ। अगला क्वेश्चन है इकतालीस नंबर, विश्व बैंक समूह में कितने संगठन हैं? इसमें टोटल पांच संगठन हैं, पांच। पहला अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक, जिसको कि आई बी आर डी कहते हैं। दूसरा हो जाता है अंतर्राष्ट्रीय विकास परिषद, जिसको आई डी ए कहते हैं, आई डी ए। और तीसरा है अंतर अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम, जिसको कि आई एफ सी कहते हैं, आई एफ सी कहते हैं। और चौथा होता है बहु बहुपक्षीय विनियोग गारंटी संस्था, जिसको M G M I G A कहते हैं। और पांचवा हो जाता है निवेश विवादों को के निपटारे हेतु अंतर्राष्ट्रीय संगठन, जिसे आई सी एस आई डी कहते हैं। अगला क्वेश्चन है बी एस ई ग्रीनेक्स इंडेक्स में कितनी कंपनियां शामिल हैं? इसमें टोटल पच्चीस कंपनियां शामिल हैं, पच्चीस। अगला क्वेश्चन है तैंतालीस नंबर, यदि राजकोषीय घाटे में ब्याज भुगतान को कम कर दिया जाए तो शेष रहेगा, शेष रहेगा। यदि राजकोषीय घाटे में ब्याज को घटा देंगे तो प्राथमिक घाटा होगा, जो कि ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, इसलिए इसका आंसर ई हो जाएगा। चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, कोर उद्योग सूचकांक का आधार वर्ष क्या है? यह है ग्यारह बारह, सी आंसर। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, गन्ने के उचित एवं लाभकारी मूल्य की गणना निम्न में से कौन अनुमोदित करता है? यह अनुमोदित करता है आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति, ए आंसर। छियालीस नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम कब पारित हुआ था? यह हुआ था पाँच सितंबर, पाँच सितंबर, जिसे नरेगा पाँच सितंबर 2005 को पारित हुआ था और 2 फरवरी 2006 को इसे लागू किया गया और 2 अक्टूबर 2009 को नरेगा नाम बदल कर क्या कर दिया गया? मनरेगा कर दिया गया, मनरेगा, मनरेगा।
मनरेगा कर दिया गया। इसलिए इसका आंसर क्या होगा? बी होगा, पाँच सितंबर 2005। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, बिहार में ग्रीन बजट सर्वप्रथम कब पास हुआ था? यह हुआ था बीस इक्कीस, ये आंसर। देश का पहला ग्रीन बजट बिहार में इक्कीस बाईस में पास हुआ था। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, केंद्रीय बजट बाईस तेईस के अनुसार अगले तीन वर्षों के दौरान मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक सुविधाओं के लिए कितने कितने पीएम गति कार्यों पीएम गति शक्ति कार्गो टर्मिनल्स तैयार किए गए हैं? तो सौ किया गया है, एक सौ, बी आंसर। उनचास नंबर क्वेश्चन है, बिहार बजट 2022-23 के अनुसार वित्तीय वर्ष 22-23 में राज्य के अपने अपने स्रोतों से गैर कर राजस्व के रूप में कितनी राशि प्राप्त होने का अनुमान है? इसमें जो है छः हज़ार एक सौ एक सौ पैंतीस, छः हज़ार एक सौ पैंतीस पॉइंट सिक्स टू करोड़ रुपीज, यानी कि सी आंसर होगा, सी। पचास नंबर क्वेश्चन है, किस वर्ष को अंतर्राष्ट्रीय कदन्न वर्ष के रूप में घोषित किया गया है? यह किया गया है दो हज़ार तेईस, दो हज़ार तेईस। इक्यावन नंबर क्वेश्चन है, जैव प्रक्रिया के संचालन के लिए ऊर्जा कोशिकाओं में किस रूप में उपस्थित होता है? तो एटीपी के रूप में, एटीपी के रूप में उपस्थित होता है। बावन नंबर क्वेश्चन है, कोशिका का पावर हाउस कहे जाने वाले माइ माइटोकॉन्ड्रिया निम्न में से किसमें नहीं पाया जाता है? बैक्टीरिया और नील हरे शैवाल, ये दोनों छोड़ करके सभी में पाया जाता है, इसलिए इसका आंसर ई हो जाएगा, ई। तिरपन नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एंजाइम लाइसोसोम में पाया जाता है? लाइसोसोम में सभी पाया जाता है, प्रोटीएज भी पाया जाता है, फास्फेटेज भी पाया जाता है, राइबोन्यूक्लिएज भी पाया जाता है, डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिएज सभी पाया जाता है, इसलिए इसका आंसर ई हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है चौवन नंबर, निम्न में से कौन सा रेडियोधर्मी समस्थानिक है जिसका जिनका या जिसका उपयोग रक्त कैंसर को नियंत्रण करने के लिए किया जाता है? यह किया जाता है फास्फोरस पी थर्टी टू को भी और कोबाल्ट सिक्सटी को भी, इसलिए इसका आंसर ई हो जाएगा।
पचपन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस बंधन द्वारा डीएनए की श्रृंखला बंधी होती है? यह होती है हाइड्रोजन सॉरी हाइड्रोजन बंध से, बी आंसर। छप्पन नंबर क्वेश्चन है, नीचे दिए औषधि तथा कवक, औषधि तथा कवक जिससे यह बनता है, सही मिलान करें। इसको सही मिलान करना है। पेनिसिलिन का हो जाएगा पेनिसिलियन, पेनिसिलियन नोटेटम, नोटेटम तीन। इरगोट का हो जाएगा क्लेविसेप्स, क्लेविसेप्स चार, परक्यूरिया। और ग्रीसियोफ्लिन का हो जाएगा पेनिसिलियम ग्रीसियोफ्लम दो। और क्लेविसिन का हो जाएगा एस्परजिलस, एस्परजिलस क्लेटेवस, क्लेटेवेटस, क्लेवेटस। और ग्रीसोफ्लिन का हो जाएगा पेनिसिलियम। इस प्रकार इसका आंसर हो जाता है C, C, C D A B. संतावन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? यह जो है उपार्जित लक्षणों की वंशागति का सिद्धांत डार्विन, ये गलत है, ये सही नहीं है। अंठावन नंबर क्वेश्चन है, मधुमक्खी का वास्तविक उत्पाद है। मधुमक्खी का उत्पाद वास्तविक उत्पाद जो है मधुमक्खी मोम है। उनसठ नंबर क्वेश्चन है, मस्तिष्क के निम्न में से किस भाग द्वारा हृदय की धड़कन की क्रियाओं का नियंत्रण होता है? यह होता है मेडुला ऑब्लोंगेटा, सी आंसर। साठ नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा युग्म गलत है? गलत जो है क्वांटम सिद्धांत डाल्टन, डाल्टन ये गलत है। इकसठ नंबर क्वेश्चन है, मानव शरीर द्वारा किन हार्मोन के उत्सर्जन से हृदय की धड़कन का नियंत्रण किया जाता है? यह किया जाता है थायरॉक्सिन के द्वारा और एड्रेनालिन के द्वारा, इसलिए इसका आंसर ई हो जाएगा, ई।
बासठ नंबर क्वेश्चन है, जंतुओं में उपस्थित कौन सा पॉलीसैकेराइड आरक्षित ईंधन का कार्य करता है? ये करता है ग्लाइकोजन, डी आंसर। तिरसठ नंबर क्वेश्चन है, त्वचा, बाल तथा नाखून में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? केराटिन पाया जाता है, केराटिन, ए आंसर। चौंसठ नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक अदिश राशि है? अदिश राशि जो है कार्य और ऊर्जा, ये अदिश राशि है। पैंसठ नंबर क्वेश्चन है, हमारे शरीर के अस्थियों, हड्डियों को ठोस तथा कठोर बनाने के लिए मुख्यतः निम्न में से किस तत्व की आवश्यकता होती है? इसमें कैल्शियम कैल्शियम फास, फास्फेट और मैग्नीशियम फास्फेट दोनों होता है, ये आंसर होगा। छियासठ नंबर क्वेश्चन है, एशिया का दूसरा सबसे बड़ा मरुस्थल देश है मंगोलिया, बी आंसर मंगोलिया। सड़सठ नंबर क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप निम्न में से कौन है? अरब है, अरब। अड़सठ नंबर क्वेश्चन है, इजराइल से निम्न में से कौन सा देश सीमा साझा नहीं करता है? सीमा साझा नहीं करता है जॉर्डन, सीरिया, लेबनान, मिस्र, ये सभी करता है, इसलिए ई हो जाएगा। उनसठ, उनहत्तर नंबर क्वेश्चन है, दक्षिण अफ्रीका का सबसे दक्षिणी छोर है उत्तर आशा अंतरीप, अंतरीप, ए आंसर, सॉरी ए नहीं डी होगा, उत्तर आशा अंतरीप, डी आंसर। सत्तर नंबर क्वेश्चन है, नियाग्रा जलप्रपात निम्न में से किन दो झीलों के बीच स्थित है? यह स्थित है ईरी एवं ओंटेरियो, ईरी एवं ओंटेरियो, सी आंसर। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है, ब्लैक होल से ऊर्जा किस रूप में विसर्जित होती है? किस रूप में विसर्जित होती है? एक्स किरणों के रूप में, ए आंसर एक्स किरण। बहत्तर नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का कौन सा देश भूमध्य रेखा पर अवस्थित है? Ecuador, Ecuador, A answer Ecuador. तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, हिमालय की मुख्य चोटियां नीचे दी गई है, इन्हें उच्च से निम्न ऊंचाई के क्रम में व्यवस्थित करें। कंचनजंगा पहले होगा, कंचनजंगा, फिर हो जाएगा धौला धौलागिरी दो एक, और तीसरा होगा नंगा पर्वत दो एक तीन, उसके बाद है नंदागिरी, नंदा देवी, नंदा देवी। इस प्रकार इसका आंसर हो जाता है सी, दो एक तीन चार। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है, विश्व प्रसिद्ध गहरी ग्रैंड कैनियन निम्न में से किस पठार का भाग है? यह है कोलोराडो पठार, कोलोराडो पठार, सी आंसर। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा कच्चे इस्पात का उत्पादक एवं इस्पात का उपभोक्ता देश है भारत है, भारत ए। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, जूट और मेस्ता के उत्पादन में बिहार का स्थान क्या है? ऊपर से दूसरा है, बी आंसर। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है, कोयले के उत्पादन में प्रथम तथा संचित भंडार में प्रथम राज्य क्रमशः है छत्तीसगढ़ एवं झारखंड, छत्तीसगढ़ एवं झारखंड, डी आंसर। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन है, नेपाल के साथ सर्वाधिक नेपाल के साथ सर्वाधिक लंबी सीमा कौन सा राज्य बनाता है? यह बनाता है बिहार, बी आंसर। उनासी नंबर क्वेश्चन है, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार देश में मैंग्रोव वन कुल भौगोलिक क्षेत्र का कितना प्रतिशत है? यह है जीरो पॉइंट वन फाइव प्रतिशत, डी आंसर। अस्सी नंबर क्वेश्चन है, गंगा की सहायक नदियों का संगम स्थल को सही सुमेलित करना है। इसमें जो सही सुमेलित करना है वह है पटना सोन, पटना सोन, हाजीपुर, गंडक, कटिहार, कोसी, छपरा, घाघरा, मालदा, महानंदा। इस प्रकार इसका आंसर हो जाता है बी, दो एक पाँच तीन चार, बी आंसर। इक्यासी नंबर क्वेश्चन है, जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से बिहार का भारत के राज्यों एवं केंद्रशासित प्रदेशों में सम्मिलित रूप से स्थान है। सम्मिलित रूप से स्थान जो है वह है सिक्स्थ, मतलब छठा, डी आंसर।
बिरासी नंबर क्वेश्चन है, निम्न में बिहार में जनगणना 2011 के अनुसार कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत अनुसूचित जनजाति है? 1.3 प्रतिशत, 1.3 प्रतिशत, ए आंसर। तिरासी नंबर क्वेश्चन है, जनगणना 2011 के अनुसार बिहार के किस जिले में शिशु लिंगानुपात जीरो से सिक्स वर्ष आयु वर्ग सर्वाधिक है? किशनगंज में, किशनगंज। चौरासी नंबर क्वेश्चन है, बिहार के किस जिले में सर्वाधिक महिला साक्षरता दर है? यह है रोहतास में, रोहतास, रोहतास में बासठ पॉइंट नाइन सेवन प्रतिशत है। अगला क्वेश्चन है पचासी नंबर, कोपेन, कोपेन द्वारा संबोधित ए डब्ल्यू जलवायु भारत के संदर्भ में निम्न में से किस जलवायु का द्योतक है? किस जलवायु का द्योतक है? प्रायद्वीपीय भारत, सी आंसर। छियासी नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से संविधान के किस अनुच्छेद के तहत संसद द्वारा किसी राज्य को अनुदान उपलब्ध कराया जाता है? आर्टिकल 275, बी आंसर, आर्टिकल 275। सतासी नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किस संविधान संशोधन द्वारा यह व्यवस्था किया गया कि अनुच्छेद 20 और अनुच्छेद 21 द्वारा प्रदत्त मूल अधिकारों को राष्ट्रीय आपातकाल में भी निलंबित नहीं किया जा सकता है? यह है चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा, सी आंसर। अठासी नंबर क्वेश्चन है, निम्न कथनों में से कौन सा कथन गलत है? गलत कथन का चयन करना है। तो ये हो जाएगा अठारह सौ बिरानवे के भारत परिषद अधिनियम के तहत पहली बार गवर्नर जनरल की परिषद की विधायी एवं प्रशासनिक कार्यों को अलग कर दिया गया, इसलिए इसका आंसर सी हो जाएगा। नवासी नंबर क्वेश्चन है, संविधान के अनुच्छेद 19 में नागरिकों को कितने प्रकार के अधिकारों की गारंटी दी गई है? यह दिया गया छः प्रकार, छः प्रकार, बी आंसर होगा छः प्रकार। नब्बे नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें संशोधन करने के लिए संसद की विशेष बहुमत एवं आधे राज्यों की स्वीकृति आवश्यकता होती है? यह होती है संसद में राज्यों का प्रतिनिधित्व, ए आंसर।
इक्यानवे नंबर क्वेश्चन है, वित्तीय आपात की उद्घोषणा का संसद के दोनों सदनों द्वारा मंजूरी मिलने के बाद अधिकतम कितने दिनों तक प्रभावी रह सकता है? यह रह सकता है, इसका कोई लिमिट नहीं है। इसमें दो पॉइंट है, दो बात पे इंगित किया गया है। इसकी अधिकतम समय सीमा निर्धारित नहीं किया गया है और दूसरा होता है इसे जारी रखने के लिए संसद की पुनः मंजूरी की आवश्यकता नहीं होती है, इसलिए इसका आंसर ई हो जाएगा। बिरानवे नंबर क्वेश्चन है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। इसमें जो है इसकी प्रकृति गैर न्यायोचित है, ये भी सही है। दूसरा है इसका उद्देश्य देश में सामाजिक एवं आर्थिक लोकतंत्र की स्थापना करना, ये भी सही है। तीसरा है इन्हें लागू करने के लिए विधान की आवश्यकता होती है, ये स्वतः लागू नहीं होती। इस प्रकार ये सभी सही है, इसलिए इसका आंसर डी होगा, डी। तिरानवे नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा प्रशासन पर विधायी नियंत्रण के अंतर्गत नहीं आता है? शून्यकाल नहीं आता है, ए आंसर शून्यकाल। चौरानवे नंबर क्वेश्चन है, संसद की किस समिति में राज्यसभा का कोई सदस्य नहीं होता है? प्राकलन समिति में राज्यसभा का कोई सदस्य नहीं होता है, सी आंसर। चौरान पंचानवे नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अंतर्गत अवशिष्ट सूची में शामिल विषय का अर्थ है, अर्थ है विषय जिनको केंद्रीय सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची के समवर्ती सूची के समवर्ती सूची में स्पष्ट रूप से शामिल नहीं किया गया है, यही सही होगा, डी आंसर। छियानवे नंबर क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के संबंध में निम्न में से कौन सुमेलित है? इसमें जो है 2021 इटली, ये सही है। 2022 इंडोनेशिया, ये भी सही है। 2023 भारत, ये भी सही है। 2024 ब्राज़ील। इस प्रकार इसका आंसर क्या हो जाएगा? ई हो जाएगा, एक से अधिक सत्य है। संतानवे नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में जारी विश्व आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में भारत का कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? एक सौ इक्कीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। अंठानवे नंबर क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष एक सौ नब्बेवां सदस्य राष्ट्र कौन बना है? यह बना है अंडोरा, बी आंसर अंडोरा। निन्यानवे नंबर क्वेश्चन है, लोकसभा के नए महासचिव कौन है? Utpal Kumar Singh, B answer Utpal Kumar Singh. एक सौ नंबर क्वेश्चन है, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार भारत में कुल वनावरण है, कुल वनावरण कितना है? यह है इकहत्तर हजार, डी नंबर आंसर सात लाख तेरह हजार सात सौ नवासी वर्ग किलोमीटर, डी आंसर होगा। एक सौ एक नंबर क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2021 का थीम क्या है? इसका थीम है yoga for well being, B answer. एक सौ दो नंबर क्वेश्चन है, ग्लोबल पीस इंडेक्स 2021 में भारत का स्थान क्या है? भारत का स्थान एक सौ पैंतीसवां है, ए आंसर एक सौ पैंतीसवां। एक सौ तीन नंबर क्वेश्चन है, खंजर खंजर सैन्य अभ्यास किन दो देशों के बीच हुआ था? यह हुआ था भारत और किर्गिस्तान, बी आंसर भारत और किर्गिस्तान। एक सौ चार नंबर क्वेश्चन है, सेहत सेहत ओपीडी पोर्टल किस मंत्रालय द्वारा जारी किया गया है? यह जारी किया रक्षा मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय, ए आंसर। एक सौ पाँच नंबर क्वेश्चन है, बज, बिहार बजट 2022-23 के अनुसार वित्तीय वर्ष 2022-23 में ऋण का अधिशेष राज्य सकल घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत रहने का अनुमान है? यह है इकतीस पॉइंट पंचानवे प्रतिशत, इकतीस पॉइंट पंचानवे प्रतिशत, बी आंसर। एक सौ छः नंबर क्वेश्चन है, बिहार में ग्रामीण सड़कों की कुल लंबाई कितनी है? यह है एक लाख दो हज़ार तीन सौ छः किलोमीटर, ए आंसर। एक सौ सात नंबर क्वेश्चन है, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार प्याज के उत्पाद प्या, प्याज के उत्पादन में राज्य में वर्ष दो हज़ार इक्कीस बीस इक्कीस में कौन सा जिला शीर्ष पे रहा? यह रहा था नालंदा, शीर्ष पे रहा था प्याज उत्पादन में नालंदा एक नंबर पे। एक सौ आठ नंबर क्वेश्चन है, बिहार को कितने कृषि जलवायु क्षेत्रों में विभाजित किया गया है? यह किया गया है तीन तीन जलवायु क्षेत्रों में विभाजित किया गया है कृषि को।
109 नंबर क्वेश्चन है, फिल्म फेयर पुरस्कार 2021 के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन है सर्वाधिक पुरस्कार प्राप्त फिल्म गुलाबो सिताबो है, डी आंसर। 110 नंबर क्वेश्चन है, साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सही कथन को बताना है तो अंग्रेजी भाषा के लिए यह पुरस्कार नमिता गोखले को उनकी पुस्तक थिंग्स टू लीव बिहाइंड के लिए दिया गया था, यही सही है। ए सॉरी ए और एक और दो दोनों होगा। हिंदी भाषा के लिए दया प्रकाश सिन्हा एवं को उनके नाटक सम्राट अशोक के लिए पुरस्कार दिया गया था, इसलिए एक और दो दोनों हो जाएगा, इसलिए इसका आंसर हो जाता है ए। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, ग्यारह नंबर क्वेश्चन, हाल ही में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2021 प्राप्तकर्ता खिलाड़ियों और उनमें संबंधित उनसे संबंधित खेलों में कौन सही सुमेलित नहीं है? Sumit Sumit अंतिल ये पैरा बैडमिंटन से है। Sumit अंतिल जो है वो पैरा बैडमिंटन से है, इसलिए सी सुमेलित नहीं है, सी इसका आंसर होगा। 112 नंबर क्वेश्चन है, मार्च 2021 में सिपरी द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार 2016-20 के दौरान हथियारों के आयातक राष्ट्रों का सही क्रम बताएं। ये हो जाएगा सऊदी अरब, भारत, मिस्र, ऑस्ट्रेलिया, चीन, ए आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है 113 नंबर, हाल ही में जारी ई पंचायत पुरस्कार 2021 में किसे प्रथम स्थान प्राप्त हुआ? ये हुआ था उत्तर प्रदेश, बी आंसर। 114 नंबर क्वेश्चन है, फरवरी 2022 में जारी लोकतंत्र सूचकांक 2021 के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? ये सही नहीं है। इस सूचकांक में अंतिम स्थान सोमालिया का है, यही सही नहीं है, डी आंसर होगा, डी। 115 नंबर क्वेश्चन है, नवंबर 2021 में छठे अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? धर्म धम्म सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? यह क्या कहाँ यह किया गया था? राजगीर में, राजगीर, ए आंसर। 116 नंबर क्वेश्चन है, चौंतीसवां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक 2028 का आयोजन किया जाएगा, यह किया जाएगा अमेरिका में, बी आंसर। 117 नंबर क्वेश्चन है, बिहार में बच्चों के लिए बजट निर्माण की प्रक्रिया किस वित्तीय वर्ष में शुरू की गई थी? यह किया गया था तेरह चौदह में, डी आंसर।
118 नंबर क्वेश्चन है, केंद्र सरकार के द्वारा सात सौ पैंसठ केवी के सुपर ग्रिड व संचरण लाइन का निर्माण बिहार के किस जिला में हो रहा है? यह कटिहार में हो रहा है, कटिहार, ए आंसर। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, नालंदा इंस्टीट्यूट ऑफ दलाई लामा की स्थापना बिहार के किस जिले में की जा रही है? गया में किया जा रहा है, बी आंसर। 120 नंबर क्वेश्चन है, अनामिका जिन्हें 2020 में हिंदी साहित्य का अकादमी पुरस्कार दिया गया बिहार के किस जिले से है? यह मुजफ्फरपुर से है, ए आंसर मुजफ्फरपुर। अगला क्वेश्चन है 121 नंबर, जल स्रोतों का एटलस तैयार करने वाला बिहार भारत का कौन सा राज्य है? यह हो जाता है प्रथम राज्य, प्रथम। दूसरा है 122 नंबर, बढ़ियाताल बढ़ियाताल मुंगेर में किसान आंदोलन बकास्त आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? कार्यानंद शर्मा ने, ए। 123 नंबर क्वेश्चन है, चंपारण एग्रियन समिति के अध्यक्ष निम्न में से कौन था? यह था F G Sly, F G Sly, C answer. 124 number question है, बिहार स्टूडेंट कॉन्फ्रेंस की स्थापना किसने किए थे? यह किया था 1906 में श्री कृष्ण और तेजेश्वर दोनों ने मिल के किया था, इसलिए एक से अधिक आंसर ई हो जाएगा। 125 नंबर क्वेश्चन है, कौन सी बौद्ध संगीति बिहार में नहीं हुई थी? चौथा, चतुर्थ बौद्ध संगीति बिहार में नहीं हुई थी। 126 नंबर क्वेश्चन है, 126, उत्तरी बिहार के मैदान की सबसे पूर्वी नदी कौन सी है? पूर्वी नदी महानंदा है, सी आंसर। 127 नंबर क्वेश्चन है, तिरहुत नहर में जलापूर्ति किस नदी से होती है? यह होता है गंडक से, डी आंसर गंडक। अगला क्वेश्चन है 128, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 के अनुसार बिहार में मक्का की सर्वाधिक प्रति हेक्टेयर उत्पादकता निम्न में से किस जिले में है? यह है अररिया में, डी आंसर। 129 नंबर क्वेश्चन है, परमाणु घड़ी में किस पदार्थ का प्रयोग होता है? यह होता है caesium, B answer caesium. 130 number question है, एक बार एक बार का दाब एक वर्ग मीटर क्षेत्रफल पर कितना बल लाएगा? यह लाएगा टेन पर पावर पाँच न्यूटन का।
सॉरी पाँच पर पावर पाँच न्यूटन का, बी आंसर। एक सौ इकतीस नंबर क्वेश्चन है, एक वृक्ष से सेब स्वतः टूटकर जमीन पर गिर जा गिरता है, जबकि दूसरा तेज हवा के झोंके से टूटकर जमीन पर गिर गिरता है। दोनों की गतियों में क्या अंतर होगा? पहले की ध्वनि गति गति होगी जबकि दूसरे की प्रपेक्ष गति होगी, इसलिए इसका आंसर क्या होगा? सी होगा। एक सौ बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, ठोस, द्रव तथा गैस में किस अवस्था में अणुओं के बीच आकर्षण आकर्षण बल सबसे अधिक तथा किस में सबसे कम होता है? यह होता है ठोसों में सर्वाधिक तथा गैसों में कम होता है, सबसे कम होता है, इसलिए इसका आंसर क्या होगा? डी हो जाएगा। एक सौ तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, यदि किसी वस्तु का परम ताप दो गुना कर दिया जाए तो उसके उत्सर्जन की दर कितनी बढ़ जाएगी? सोलह गुना बढ़ जाएगा, बी आंसर। एक सौ चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, सबसे हल्का तत्व निम्न में से कौन सा है? हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन, बी आंसर। एक सौ पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, सबसे प्रबल ऑक्सीकारक पदार्थ कौन सा है? ऑक्सीकारक पदार्थ फ्लोरीन है, फ्लोरीन, ए आंसर फ्लोरीन। एक सौ छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, हाइड्रोजन बंधन केवल पाया जाता है, यह पाया जाता है फ्लोरीन, ऑक्सीजन एवं नाइट्रोजन के यौगिकों में। इस प्रकार इसका आंसर क्या होगा? सी हो जाएगा। एक सौ सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, हीरे में निम्न में से कौन सा गुण नहीं पाया जाता है? हीरे में इस पर केवल अम्ल का प्रभाव पड़ता है, क्षार का नहीं, इसलिए इसका आंसर क्या होगा? बी हो जाएगा, बी। एक सौ अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, पॉलीविनाइल क्लोराइड निम्न में से किससे प्राप्त होता है? यह प्राप्त होता है विनाइल क्लोराइड के बहुलकीकरण से, सी आंसर। एक सौ उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, अग्ररोधी एवं जलरोधी का जलरोधी कपड़े बनाने एवं पेट की अम्लता कम करने के लिए निम्नलिखित में से किसका मुख्य रूप से प्रयोग होता है? यह होता है aluminium hydroxide, D answer, aluminium hydroxide. चालीस नंबर क्वेश्चन है, जब एथिल अल्कोहल को बेंजीन की स्थिति में उपस्थिति में पेट्रोल के साथ मिलाया जाता है तो बनने वाला पदार्थ क्या होता है? पावर अल्कोहल होता है, पावर अल्कोहल, डी हो जाएगा। एक सौ इकतालीस नंबर क्वेश्चन, यहाँ से मैथ हो जा रहा है, मैं सिर्फ इसमें आंसर बताऊंगी, आप लोग चेक कर लेना। एक सौ इकतालीस का हो जाएगा ए, एक सौ बयालीस ए, एक सौ तैंतालीस, डी एक सौ चौवालीस, ए एक सौ पैंतालीस, बी एक सौ छियालीस, सी एक सौ सैंतालीस, एक सौ सैंतालीस, ई एक सौ अड़तालीस, एक सौ अड़तालीस, ए एक सौ उनचास, सी एक सौ पचास, डी। जय हिंद दोस्तों, आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, कमेंट ज़रूर करें। Thank you.